आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें कहा जा रहा है हमारे पास सिक्स आइडेंटिकल सेल्स हैं, जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस हमारा क्या है, नेग्लिजिबल एक तरह से हम लोग कर सकते हैं, और उसे सीरीज में कनेक्ट किया गया है to a second circuit, okay, to a second circuit of potentio secondary circuit of potentiometer, okay. अब बोला जा रहा है कि जो बैलेंसिंग है हमारा, जो लेंथ हमारा एल है, ओके। अब बोला जा रहा है इफ हमारा क्या बोल रहा था, अगर सीरीज में कनेक्ट कर दिए गए तो सेकेंडरी ऑफ potentiometer से तो इसका बैलेंसिंग लेंथ एल है। अब बोला जा रहा है अगर दो, दो ऑफ सिक्स सेल्स जो है वो अगर रॉन्गली कनेक्टेड हो जाता है तो बैलेंसिंग लेंथ जो होगा वो हमारा क्या होगा, ये हम लोग को बतानी है, ओके। ये चार ऑप्शन दिए गए जिनमें से हम लोग को फाइंड आउट करनी है कौन सी राइट ऑप्शन है। तो चलिए सॉल्यूशन पे चलते हैं हम लोग। जैसा कि हम लोग जानते हैं इन potentiometer हमारा क्या होता है, potentiometer हमारा जो ये ई होता है यानी ईएमएफ वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है, रेसिस्टेंस के, और ये रेसिस्टेंस जो होती है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ होती है, इसलिए हम लोग कर सकते हैं जो हमारा ई है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ है, ओके। अब देखिए ये क्या कह रहा था, सिक्स आइडेंटिकल सेल्स है और ये सीरीज में कनेक्ट कर दिया गया है, ओके। तो जब सिक्स आइडेंटिकल सेल्स है तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये सिक्स आइडेंटिकल सेल्स हम लोग ड्रॉ कर दिए इन सीरीज कनेक्शन, कितने हो गए, सिक्स हो गए। तो इसका जो इक्विवेलेंट है ये कितना है, सिक्स ई हो जाएगा, क्योंकि ई ई सब की थी तो ये सिक्स ई वोल्टेज हो गई इक्विवेलेंट ईएमएफ, ओके। और इसका जो बैलेंसिंग लेंथ था हमारा कितना है, एल है। अब बोल रहा है नहीं, अब उसमें से दो जो है वो क्या हो गए हैं, अपोजिट कनेक्टेड हो गए हैं, यानी उसका जो टर्मिनल है वो इनवर्स हो गया, यानी रॉन्गली कनेक्टेड हो गया। तो देखिए दो हम लोग करते हैं, नाउ दो को हम लोग रिवर्स कर देते हैं, ओके। तो ये चार हम लोग सही कनेक्ट किए हैं और बाकी दो जो बोला गया है वो क्या है, रॉन्गली कनेक्टेड है, तो ये दो हो गए। तो ये दो क्या है, रॉन्ग कनेक्शन है, रॉन्ग कनेक्शन, और ये चार क्या है हमारे, राइट कनेक्शन है, ओके। अब हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये जो हमारा ये क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, तो इसलिए हम लोग अगर इसे जीरो मान लेते हैं इस साइड को, ओके, ये हमारा जो टर्मिनल अगर इसे हम लोग जीरो वोल्ट पे मान लेते हैं तो ये कुछ वोल्ट पे होगा, तो इसे हम लोग ई मान सकते हैं। ये ई हो गई, ये भी ई, ये भी ई और ये भी। अब देखिए ये क्या है, इसका अपोजिट डायरेक्शन में कनेक्टेड है, इसलिए हम लोग ये माइनस ई कर सकते हैं, ये माइनस ई। तो यहाँ क्या हो रहा है हमारा, ये ई से ये कैंसिल आउट हो गई, ये माइनस ई है, और ये इस माइनस ई से ये कैंसिल आउट हो गई। तो हमारा जो ओवरऑल ईएमएफ है कितना है, टू ई है, और इसी के क्रॉस हमारा जो बैलेंसिंग लेंथ है एल डैश अगर हम लोग मानते हैं, यही हम लोग को फाइंड आउट करने बोली है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग वैल्यू पुट करते हैं, तो हमारा क्या हो गया, ई Two divided by E one equals to क्या हो जाएगा? L dash divided by L. तो अब हम लोग इसमें क्या करेंगे? पुट करेंगे वैल्यू इक्वल्स टू हमारा ई टू कितना है? टू ई है और ई वन कितना है हमारा? सिक्स ई है। इक्वल्स टू एल डैश हम लोग को फाइंड आउट करनी है और एल जो है हमारा बैलेंसिंग कंडीशन कितना है? सिक्स ई के क्रॉस एल है। तो ये एल हो गई। तो हमारा क्या हो जाएगा देखिए ये ये थ्री टाइम्स हो गई। तो हम लोग कर सकते हैं जो हमारा एल डैश होगा, यानी रॉन्ग कनेक्शन के बाद जो बैलेंसिंग लेंथ होगा वो कितना हो जाएगा? एल बाई थ्री यानी ऑप्शन नंबर जो हमारा बी है वो राइट ऑप्शन है ओके।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।